Hello everyone, welcome to competitive exam academy. तो इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे Electrostatics and Capacitance चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री। इससे पहले हम लोगों ने दो लेक्चर देख लिया है, लेक्चर वन और लेक्चर टू। अगर आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो जाकर के प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें सारे लेक्चर्स को ऐड कर दिया गया है, वहाँ से आप सारे लेक्चर्स को देख सकते हो। इसके अलावा RK Rajput सीरीज के जितने भी चैप्टर के सॉल्यूशन हो चुके हैं, उन सभी चैप्टर के जो सॉल्यूशन है प्लेलिस्ट बना दिया गया है और प्लेलिस्ट में सारे वीडियो को ऐड कर दिया गया है, वहाँ से जाकर के आप सारे लेक्चर्स को देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग आज इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड कैपेसिटेंस का लेक्चर नंबर थ्री, जो आ, इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 81 तक देख लिया है। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 82 से देखेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल बटन को जरूर क्लिक कर देना, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसका जो नोटिफिकेशन है आप तक पहुंचे और आप इस वीडियो को ईजिली आप देख लो। तो चलिए देखते हैं आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर 82 क्या दिया गया है। यहाँ पर दिया गया कि the units of volume charge density. अब यहाँ से आपके वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी के बारे में बात की गई है कि जो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होता है क्या होता है। तो यहाँ पर चार्ज डेंसिटी यानी कि क्यू लिखोगे आप। अब डेंसिटी की बात की गई है, कौन सी डेंसिटी, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, वॉल्यूम से डिवाइड करोगे, ठीक है। वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी आप किसको बोलेंगे, चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम, जो हमारा चार्ज होगा उसी को बोलेंगे वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, ठीक। अब यहाँ से आपका जो चार्ज का यूनिट क्या हो जाएगा, कूलाम्ब हो जाएगा, ठीक है। अब वॉल्यूम, वॉल्यूम की यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर क्यूब। तो जो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी की यूनिट निकल के क्या आ गई, कूलाम्ब पर मीटर क्यूब आ गया, ठीक है। क्या है, कूलाम्ब पर मीटर क्यूब हमारी वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी की यूनिट होती है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए क्या गलत है, ऑप्शन टू ये भी क्या गलत है, ऑप्शन सी देखते हैं हम लोग। ऑप्शन सी क्या दिया गया है, ऑप्शन सी है कूलाम्ब पर मीटर क्यूब। तो यही क्या हमारा राइट आंसर, यानी कि कूलाम्ब पर मीटर क्यूब क्या होता है, हमारा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का यूनिट होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। तो क्वेश्चन नंबर 83 दिया गया है, the surface integral of the normal component of the electric displacement D, ठीक है। यानी कि जो आपका सरफेस इंटीग्रल की बात करिए, जो नॉर्मल कंपोनेंट होता है इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट का, उसका सरफेस इंटीग्रल आप लोगे ओवर एनी क्लोज सरफेस, कि कोई क्लोज सरफेस है उसके ऊपर equals the charge enclosed by enclosed by the surface. मतलब कि जो इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट डी होता है उसका सरफेस इंटीग्रल क्या होता है, उसकी क्लोज सरफेस के अंदर जितने चार्ज होते हैं उसकी वो क्या होती है, वैल्यू होती है। तो स्टेटमेंट क्या बोला जाता है, इसको बोलते हैं हम लोग गॉसेज लॉ बोलते हैं। या फिर इसी स्टेटमेंट को हम लोग क्या बोल सकते हैं कि कोई एक क्या है, क्लोज्ड सरफेस है, ठीक है। इसके अंदर सपोज करते हैं कई क्या चार्ज है, क्यू वन है, क्यू टू है, क्या क्यू थ्री है, ठीक है।
इसके अंदर क्या है, बहुत सारे चार्ज हैं इस क्लोज्ड सरफेस के, ठीक है। अब इस जो हमारा एक क्लोज सरफेस है इसके अंदर से जितने भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेंगे उसकी वैल्यू क्या होगी, तो जितने भी इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकलेंगे इसकी जो वैल्यू होगी, इसके अंदर जितने भी चार्ज इनक्लोज्ड हैं उनका क्या होगा, अलजेब्रिक सम होगा, यानी कि Q one plus Q two plus Q three, इसको ऐसे भी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गॉसेस लॉ, ठीक। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 84। तो जो क्वेश्चन नंबर 84 दे रहा है यहाँ पर, the potential of the sphere is given by. अब यहाँ से आपको स्फीयर के पोटेंशियल के बारे में बात की गई है, तो आप इसको कैसे निकालोगे, तो आप क्या जानते हो, ई की वैल्यू जानते हो आप, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होता है वी बाई डी होता है, ठीक, वी बाई डी होता है, ठीक। ये वी क्या पोटेंशियल है, डी क्या है, डिस्टेंस है, इक्वल टू आप क्या लिखते हो, minus D V by D x ये भी लिखते हो। ये क्या होता है, minus D V by D x, ये होता है हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट, ठीक है। तो हम यहाँ से हमको निकालना क्या है, पोटेंशियल की वैल्यू निकालनी है, तो हम V by D equal to E इस इक्वेशन का हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो वी की वैल्यू हो गई, हो जाएगी ई इंटू डी, तो यहाँ से निकालेंगे हम लोग, we equal to हो जाएगा ई इंटू डी, ठीक। ई की वैल्यू हम लोग क्या जानते हैं, होता है one upon four pi epsilon naught into Q by D square होता है, ठीक, डॉट डी। तो डी से डी कैंसिल आउट, बचा क्या one upon four pi epsilon naught into Q by D. तो ऑप्शन देखोगे आप यहाँ पर ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, राइट। यहाँ पर आर लिखा हुआ है, डिस्टेंस को आर लिया है इसने, यानी कि जो स्फीयर है, स्फीयर इस तरह का होगा, इसका रेडियस क्या है, आर है, ठीक है। इसी को इसने क्या लिया, आर से रिप्रेजेंट किया, हम लोगों ने किससे रिप्रेजेंट किया, डी से, ठीक। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा हमारा, ये ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 85 क्या पूछ रहा है, डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ऑफ माइका, यानी जो माइका मटेरियल है, डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है, उसकी आप डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ कितनी होती है, ठीक है। पहले तो ये जान लेते हैं हम लोग, जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है उसकी जो यूनिट होती है किलो वोल्ट पर एम एम में या फिर किलो वोल्ट पर सेंटीमीटर, ठीक है। ये दो क्या यूनिट, यूनिट होती है डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की। अब यहाँ से जो ऑप्शन अगर आप देखोगे तो ऑप्शन सी जो है 50 टू 200 के बी पर एम एम, ये हमारी जो माइका, अ, मटेरियल है इसकी क्या होती है, डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है, ठीक है। अब ये जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ लिखा गया, ये जो क्या होता है, एक तरह का ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है, ठीक है। एक ऐसा मैक्सिमम ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है जिस पर कि कोई मटेरियल है, यानी कोई डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है, वो क्या हो सकता है कि बिना ब्रेकडाउन के वो क्या कर सकता है, उस वोल्टेज को, उस मैक्सिमम वोल्टेज को क्या कर सकता है, सहन कर सकता है, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं हम लोग डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, जो कि माइका मटेरियल के यहाँ पूछा गया है, तो जो इसकी वैल्यू होगी 50 टू 200 के बी पर एम एम, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 86। तो क्वेश्चन नंबर 86 में दिया गया है द डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी।
ठीक है, डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की आप क्या बोलते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी, जिसको कि आप आई एप्सिलॉन आर से क्या रिप्रेजेंट करते हो। तो यहाँ पर आप ग्लास के बारे में बात की गई कि जो ग्लास की डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितनी होती है, तो इसका होता है फाइव टू हंड्रेड होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये सारे वन लीनियर क्वेश्चन है, आपको याद रखने वाले क्वेश्चन है, इसको आप कॉपी में नोट डाउन कर लेना और इसको रिवीजन करते रहना। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 87 देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर 87 लिखा गया है कि dash capacitors are mainly used for radio frequency tuning. तो आप रेडियो फ्रिक्वेंसी ट्यूनिंग के लिए कौन सा कैपेसिटर यूज करते हो? तो आप यूज करते हो एयर कैपेसिटर यूज करते हो। कौन सा एयर कैपेसिटर आप यूज करते हो? ठीक है, इसको भी आप याद रखना, नोट डाउन कर लेना कॉपी में। तो क्वेश्चन नंबर 88 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 88 दिया गया है dash capacitors can be used only for DC. तो हम लोगों को पता है कि हम लोग डीसी में सिर्फ कौन सा कैपेसिटर यूज करते हैं, तो कैपेसिटर का नेम होता है इलेक्ट्रोलिटिक कैपेसिटर होता है, एक तरह का पोलराइज्ड कैपेसिटर होता है। इसको राइट पोलरिटी में कनेक्ट करना जरूरी है। अगर आप राइट पोलरिटी में कनेक्ट नहीं करोगे तो इसका क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा। इस वजह से इलेक्ट्रोलिटिक कैपेसिटर का जो यूज हम लोग कहाँ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ डीसी में यूज करते हैं। और इसके जो एनोड किसके बने होते हैं, मेटल के बने होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ हम लोग इलेक्ट्रोलिटिक कैपेसिटर को मार्क करने वाले हैं। ठीक है, जो कि डीसी पर सिर्फ यूज किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 89। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 89 दिया गया है वो क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर 89 दिया गया है कि कौन सा कैपेसिटर्स है जो कि कहाँ यूज किया जाता है, ट्रांजिस्टर सर्किट में, यानी कि dash capacitors are used in transistor circuits. तो हम लोगों को क्या पता है कि जो सिरेमिक कैपेसिटर होता है वो हम लोग कहाँ यूज करते हैं, ट्रांजिस्टर सर्किट में यूज कर लेते हैं। ठीक है, और क्योंकि जो सिरेमिक कैपेसिटर होता है इसकी जो रिलेटिव परमिटिविटी होती है वो क्या होती है, हाई होती है, इस वजह से हम लोग इसको कहाँ यूज कर लेते हैं, ट्रांजिस्टर सर्किट में यूज कर लेते हैं। ठीक है, ये वन लीनियर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 90 क्या पूछ रहा है, अब यहाँ पर पूछ रहा है कि dash capacitors are used for audio frequency and radio frequency coupling and tuning. अब यहाँ पूछा गया कि रेडियो फ्रिक्वेंसी कपलिंग या फिर रेडियो ट्यूनिंग या फिर ऑडियो फ्रिक्वेंसी के लिए आप कौन सा कैपेसिटर जो है यूज करते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप जो कैपेसिटर यूज करते हो माइका कैपेसिटर यूज करते हो। अभी माइका कैपेसिटर यूज करने का मतलब ये है कि जो आप कैपेसिटर है उसके भी जो आप डाइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज करते हो वो कौन सा मटेरियल यूज कर रहे हो, माइका मटेरियल यूज कर रहे हो, इसलिए आप क्या बोल रहे हो कि जो कैपेसिटर कैसा है, माइका कैपेसिटर्स है। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो जो 90 का आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी, यानी कि माइका कैपेसिटर, जो कि ऑडियो फ्रिक्वेंसी और रेडियो फ्रिक्वेंसी कपलिंग और ट्यूनिंग के लिए हमारा यूज किया जाता है। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
अब यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 91 क्या दे रहा है, the area of plates of the parallel plate capacitor, कोई पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है उसका एरिया दिया गया है to obtain capacity of 0.3 into ten to power minus three microfarad, ठीक है। अब आपको यहाँ से एरिया पूछ रहा है, ठीक है, एरिया आपको पूछ रहा दिया नहीं है। अब यहाँ दिया क्या है, आपका जो कैपेसिटेंस दिया हुआ है, कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या दिया है, 0.3 into ten to power minus three micro farad दिया हुआ है, ठीक है, ये चीज़ दिया हुआ है। अब आगे क्या लिखा है, if they are separated by a distance of ten M M, यानी कि कैपेसिटर प्लेट के बीच में जो डिस्टेंस क्या दी गई है, डी इक्वल टू दिया गया आपका टेन एम एम दिया गया है, ठीक है। और बोला गया है कि and a dielectric between them, और उसके जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच जो डाइलेक्ट्रिक आप यूज कर रहे हो उस डाइलेक्ट्रिक मटेरियल की जो परमिटिविटी दी गई है, यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी क्या दी गई है, 2.5 दी गई है उस मटेरियल की। तो एप्सिलॉन आर की वैल्यू क्या दी गई है, एप्सिलॉन आर की वैल्यू दी गई है 2.5, ठीक है। आप इसको एक एक पॉइंट्स को आप कॉपी पे लिखते जाओगे तो चीज़ें क्लियर होती जाएंगी, ठीक है। ये चीज़ें दी गई हैं। तो अब पूछा गया कि आप एरिया बताओ, ठीक। अब फार्मूला आप क्या जानते हो, सी इक्वल टू होता है एप्सिलॉन ए अपन क्या होता है, डी होता है, ठीक। एप्सिलॉन को क्या लिखोगे आप, epsilon naught epsilon R A upon D, ठीक। सी दिया गया है, एप्सिलॉन not हमको पता है कि एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ एयर होता है, इसकी वैल्यू आप रख दो क्या होता है, eight point eight five into ten to the power minus twelve होता है, ठीक है। ये होता है हमारा एप्सिलॉन not की वैल्यू। एप्सिलॉन आर दिया गया है 2.5 दिया गया, ये भी रख देंगे हम लोग। ये पूछ रहा है और डी यानी कि डिस्टेंस किसमें दिया गया, टेन एम एम, तो टेन एम एम को हम मीटर में कन्वर्ट कर देंगे तो ten into ten to the power minus three metre हो जाएगा, ठीक। बस इसी वैल्यूज को रखना है और इसको इधर ट्रांसफर करके आपको ए की वैल्यू फाइंड कर लेना है। तो ए इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, ए इक्वल टू हो जाएगा C into D upon epsilon R epsilon naught, ठीक है। हम बस वैल्यू यहाँ पुट करके आपको दिखा देते हैं। ए इक्वल टू हो जाएगा हमारा, आप क्या रखोगे, सी, सी के वैल्यू दिया गया zero point three into ten to the power minus three microfarad है, फैराड में कन्वर्ट कर दो तो ten to the power minus six से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इंटू डी, डी की वैल्यू क्या दिया हुआ, टेन दिया, ten into ten to the power minus six आप रख दोगे, ठीक है। डिवाइडेड बाई क्या लिखोगे आप, आप डिवाइडेड बाई लिखोगे आप क्या, epsilon naught into epsilon R, तो एप्सिलॉन not तो क्या होता है उसकी value eight point eight five into ten the power minus twelve होता है, ठीक है। ये होती है वैल्यू इंटू एप्सिलॉन आर कितना दिया गया, 2.5 दिया गया है, तो आप यहाँ रख दोगे 2.5, ठीक, यहाँ 2.5 आप रखोगे। अब आप इसको सॉल्व करोगे, कैलकुलेट करोगे, तो कैलकुलेट करने के बाद जो हमारी एरिया निकल के कितनी आएगी, zero point one three five metre square आएगा। बस कैलकुलेशन उसके बाद है, ठीक है। तो जो 91 का जो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, zero point one three five metre square, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब।
अब यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 क्या दे रहा है, if three capacitors C one, C two and C three of values one microfarad, two microfarad and four microfarad respectively, ठीक है, आर इन सीरीज, किसमें कनेक्ट है, आपको सीरीज में कनेक्टेड है, और बोला गया है connected across a potential of two hundred thirty volt, यानी कि आपको इस तरह से ले लो, एक कैपेसिटर ले लो ऐसे, ठीक, एक कैपेसिटर हो गया। आप इसको क्या कर रहे हो, आप वोल्टेज सोर्स से क्या कन्वर्ट कर, इससे क्या कनेक्ट कर रहे हो, तो कितने वोल्ट से, 230 वोल्ट से आप क्या किए हो इसको, 230 वोल्ट से आपने क्या किया, इसको कनेक्ट कर दिया गया। आपको इस सी वन, इस सी टू, ये क्या है, सी थ्री, किसमें कनेक्ट है, सीरीज में कनेक्टेड है। तो बोला गया है then charge on each capacitor, जो ये सभी कैपेसिटर इन पे कितना चार्ज आएगा। तो सबसे पहले तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना पड़ेगा। ये सीरीज में कनेक्टेड है तो क्या हो जाएगा, one upon C equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, ठीक, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकल जाएगा हमारा। वोल्टेज की वैल्यू दी गई है, चार्ज की वैल्यू निकल जाएगी Q equal to C V से, ठीक है। तो चलिए यहाँ से फाइंड करते हैं हम लोग। सीरीज में कनेक्टेड है तो क्या हो जाएगा, one upon C equal to one upon one plus one upon two plus one upon four, ठीक है। तो इसका जो आप सॉल्व करोगे तो जो सी की वैल्यू निकल के कितनी आएगी, सी इक्वल टू आएगा आपका फोर बाई सेवन आएगा, ठीक है। बस कैलकुलेशन आपको करना, इक्विवेलेंट सी की वैल्यू इतनी आई, वोल्टेज दिया हुआ, आपका चार्ज की वैल्यू जो होगी क्यू इक्वल टू होती है सी वी होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से निकालोगे तो सी की वैल्यू कितनी आई थी हमारी, फोर अपान सेवन आया था। वोल्टेज की वैल्यू क्या आ गया, 230 वोल्ट दिया हुआ, 230 हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से आप क्या करोगे, कैलकुलेट करोगे, 4 का मल्टीप्लाई 230 में और आप उसके बाद 7 से डिवाइड करोगे, तो जो आंसर निकल के हमारा क्यू की वैल्यू कितनी आएगी, क्यू इक्वल टू आएगा one thirty one point four two into ten to the power minus ten to the power minus six coulomb आएगा, ठीक है। तो इसमें आप ऑप्शन देखोगे, जो ऑप्शन सी क्या है राइट है, one hundred thirty one, option C क्या है one hundred thirty one into ten to the power minus six coulomb, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, बोला गया the inverse of capacitance is called. आप कैपेसिटेंस के इनवर्स को क्या बोलते हो, तो इसका जो यूनिट आंसर क्या हो जाएगा, इलास्टेंस। क्या बोलोगे इसको, इलास्टेंस बोलोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, यहाँ क्या दिया गया है, when the dielectric is homogeneous the potential gradient is. अब यहाँ पर बोला गया कि जो आपका जो डाइइलेक्ट्रिक है क्या है, होमोजीनियस है। अब यहाँ पर जो डाइइलेक्ट्रिक होमोजीनियस कहने का क्या मतलब है, ठीक है, यानी कि जो आप डाइइलेक्ट्रिक यूज कर रहे हो वो उसका जो डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है, उसका जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो क्या है, वो यूनिफॉर्म है, यानी कि कांस्टेंट है। यानी कि जो डाइइलेक्ट्रिक है वो डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है, उसके जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो वेरी नहीं कर रही है, यानी कि चेंज नहीं कर रही है, यानी कि क्या है आपकी यूनिफॉर्म है, ठीक है। यूनिफॉर्म होने की वजह से आप इसको क्या बोल रहे हो, होमोजीनियस बोल रहे हो, ठीक है ना।
तो ये मीनिंग हुआ कि जो डाइलेक्ट्रिक है होमोजीनियस कहने का मतलब, ठीक है। यानी कि जो आपके जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल यूज कर रहे हो उसके जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या चेंज नहीं हो रही है, उसके डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है, एक तरह से कांस्टेंट है, ठीक। तो उसका जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा वो क्या होगा, तो जो पोटेंशियल ग्रेडियंट भी क्या होगा वो यूनिफॉर्म ही होगा। तो 94 का ऑप्शन नंबर ये क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। लेकिन अगर यहीं पर ये बोलता कि नॉन यूनिफॉर्म हमारा जो डाइलेक्ट्रिक क्या होता है, तो जो नॉन यूनिफॉर्म डाइलेक्ट्रिक होगा तो ये क्या होता है, इसमें जो दो, इसमें होता है दो डिफरेंट डाइलेक्ट्रिक मटेरियल क्या होते हैं, स्लैब से मिल करके ये जो डाइलेक्ट्रिक बना होता है, ठीक है ना। और इसमें क्या होता है कि आपका जो डाइलेक्ट्रिक है वेरी कर सकता है non uniform, non uniform dielectric में, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि जो होमोजीनियस कहने का मतलब क्या है कि जो डाइलेक्ट्रिक आप यूज कर रहे हो उसका जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वहाँ पर वेरी नहीं कर रहा है, यानी कि एक तरह से क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, प्लेस टू प्लेस वेरी नहीं कर रहा है। तो जो पोटेंशियल ग्रेडियंट भी क्या हो जाएगी आपकी, यूनिफॉर्म हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग अब। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95 क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है कि the potential gradient across the material of low permittivity. Potential gradient जिसको आप बोलते हो minus D V by D X, यही क्या होता है हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है, ठीक। बोला गया कि लो परमिटिविटी मटेरियल का पोटेंशियल ग्रेडियंट कितना होगा, is dash then across the material of high permittivity material. यानी कि एक तरह से आपको यहाँ कंपेयर करना है कि जो हाई परमिटिविटी मटेरियल है उसका पोटेंशियल ग्रेडियंट और जो लो परमिटिविटी मटेरियल है उसका पोटेंशियल ग्रेडियंट, उन दोनों में क्या कंपैरिजन है, यानी ग्रेटर होगी कि लेस होगी, इसके बारे में बताना है। तो अगर आप देखो कि लो परमिटिविटी का जो potential gradient comparison to high permittivity of material के पोटेंशियल ग्रेडियंट कितना होगा, तो देखो अब यहाँ पर लिखा क्या गया है, तो अगर आप देखोगे तो क्यू इक्वल टू क्या होता है, सी वी होता है, ठीक है। अब उसके बाद अगर आप देखोगे कि परमिटिविटी क्या है, अगर हाई है, परमिटिविटी क्या है, अगर हाई है, ठीक है, तो परमिटिविटी अगर हाई होगी तो आपकी Capacitance क्या होगी, हाई होगी, क्योंकि क्या होता है C equal to epsilon A upon D होता है, ठीक। परमिटिविटी आई, आपकी जो Capacitance क्या हो गई, हाई हो गई, ठीक है ना। अब आपको क्या निकालना, पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालना है। तो हम लोग क्या जानते हैं, ई इक्वल टू होता है हमारा minus D V by D X होता है, ठीक है, यही होता है। इक्वल टू हम लोग क्या लिखते हैं, इसको we by D लिखते हैं, ठीक। तो अगर हमारा परमिटिविटी हाई है तो हमारा जो Capacitance भी क्या होगी, हाई हो गई, ठीक। परमिटिविटी लो तो Capacitance हमारा लो हो जाएगा। अब यहाँ से अगर हम देखें Q equal to C V से, तो यहाँ से अगर वी की वैल्यू देखें क्यू अपान सी, ठीक है।
अब यहाँ पोटेंशियल की वैल्यू अगर देखें तो अगर हमारा यहाँ से C equal to epsilon E upon D, अब यहाँ पर क्या है, परमिटिविटी लो है, परमिटिविटी लो यानी कि कैपेसिटेंस लो, कैपेसिटेंस लो यानी कि हमारी जो पोटेंशियल क्या हो गई, हमारी हाई हो गई, ठीक है, पोटेंशियल हाई हो गई, यानी ये है कि पोटेंशियल अगर हाई है तो change in potential per unit distance, यानी किसी को आप क्या बोल देते हो, D V by D x बोलते हो, यानी minus D V by D x, इसी को बोलते हो पोटेंशियल ग्रेडियंट, यानी कि पोटेंशियल जब हाई है तो उसका पोटेंशियल ग्रेडियंट भी क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। तो जो लो परमिटिविटी अगर है तो उसकी जो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगी, ग्रेटर होगी, क्या होगी, ग्रेटर होगी। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इसके बाद फिर से मैं लिख देता हूँ यहाँ पर सी इक्वल टू आप क्या लिखोगे, एप्सिलॉन ए अपन क्या डी, परमिटिविटी हाई, अब यहाँ लो लिखो, लो दिया ना पहले, C equal to epsilon A upon D, तो एप्सिलॉन क्या होगा, लो या परमिटिविटी लो, कैपेसिटेंस लो, तो आप यहाँ से we equal to क्या लिखोगे, लिखोगे आप क्यू अपन सी, तो कैपेसिटेंस क्या हो गया, लो हो गया, कैपेसिटेंस लो तो आपका पोटेंशियल हाई, तो पोटेंशियल हाई हो गया यानी पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या हो गई, हाई हो गई। तो जो लो परमिटिविटी मटेरियल है उसका जो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होगा, अक्रॉस द मटेरियल हायर होगा यानी कि ग्रेटर होगा, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट, यानी कि greater than across the material of high permittivity, ठीक, ये होता है। तो उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। 96 में बोल रहा कि dash field is associated with the capacitor. अब कैपेसिटर से कौन सा फील्ड जो एसोसिएटेड, सिंपल है, कैपेसिटर क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड में हमारी एनर्जी को स्टोर करता है, और इंडक्टर हमारा क्या करता है, वो मैग्नेटिक फील्ड में हमारी एनर्जी को क्या करता है, स्टोर करता है, ठीक है। और जो कैपेसिटर होता है एनर्जी को कहाँ स्टोर करता है, तो जो आप इसके बीच में जो डायरेक्ट मटेरियल यूज करते हो उसी में हमारा क्या एनर्जी को स्टोर करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को। तो ऑप्शन कौन सा राइट होगा, तो जो हमारी कैपेसिटर किससे एसोसिएटेड है, तो हमारी जो एसोसिएटेड है उससे इलेक्ट्रिक फील्ड से एसोसिएटेड है, तो option A is right. Next question देखेंगे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, एक capacitor having capacitance of 5 microfarad, 5 microfarad का क्या है, कैपेसिटर है, चार्ज किया जा रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिल रहा है, 10,000 वोल्ट का, वी क्या वैल्यू दी गई है, 10,000 वोल्ट, ठीक है। चार्ज टू है potential difference of 10,000 volt. बोला क्या गया है, the energy stored in the capacitor, कितनी एनर्जी स्टोर होगी, सिंपल है, इक्वल टू हो जाएगा आपका one upon two C V square हो जाएगा, one upon two C V square, ठीक है। अब यहाँ से सी की वैल्यू दी गई है, अब वी की वैल्यू दी गई है, यहाँ से आप फाइंड करो तो हो जाएगा आपका निकल करके जो आएगा कितना आएगा, one upon two into C की value five, five microfarad into five into ten the power minus six, farad में चेंज कर दोगे इंटू वी स्क्वायर, ठीक है। तो आप क्या करोगे, 10,000 है तो इसको आप स्क्वायर कर दो तो 10,000 into ten thousand, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करो, तो सॉल्व करने के बाद जो हमारा आंसर निकल के आएगा ई इक्वल टू कितना आएगा, 250 जूल आएगा आंसर, ठीक। तो 97 का ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट, 250 जूल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, ये सिंगल कोर केबल, केबल कोई है जिसका कि सिंगल कोर है, ठीक है, कंडक्टर जो है उसके अंदर एक ही है, on thirty, thirty three thousand volt, voltage क्या दिया गया, दिया गया है 33,000 वोल्ट, हैज कंडक्टर डायमीटर क्या टेन एम एम, जो कोर मटेरियल है आपका कंडक्टर मटेरियल है उसकी डायमीटर क्या दी गई है टेन एम एम, ठीक है। And the internal diameter of sheath twenty five M M, और जो शीथ का डायमीटर है केबल का उसका क्या दिया गया है ट्वेंटी फाइव एम एम का डायमीटर दिया गया है। बोला क्या गया है the maximum electrostatic stress in the cable, इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो फार्मूला क्या होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस इन केबल में, तो केबल में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस होता है जी मैक्स की वैल्यू कितनी होती है, होता है हमारा two V divided upon small D log of to the base E या टू द बेस ई होगा, ध्यान रखना, divided into D upon small D, ठीक है, लॉग में डी अपान स्मॉल डी, ठीक। अब डी कैपिटल डी क्या है आपका, जो सी थे उसका डायमीटर है, स्मॉल डी क्या है, स्मॉल डी आपका जो कोर है यानी कंडक्टर है उसका क्या है डायमीटर है। तो यहाँ से हम लोग क्या निकालेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेस की वैल्यू निकालेंगे। तो रखेंगे फार्मूले में two into V, V voltage दिया है थर्टी थ्री थाउजेंड, सिंपल आप रख दोगे। डी स्मॉल डी यानी कि कंडक्टर का diameter ten M M, M M में दिया गया, इसको आप क्या कर दो, आप चेंज कर दोगे मीटर में, तो ten to the power minus three का मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। लॉग ऑफ लॉग की वैल्यू निकालनी है टू द बेस ई, ध्यान रखना है यहाँ पर टेन बेस नहीं है। उसके बाद D, D upon small D, तो यहाँ डी की वैल्यू क्या दी गई है, सीथ का डायमीटर ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ ट्वेंटी फाइव रखो आप, divided by small D conductor का डायमीटर टेन, यहाँ पर रख दो। तो इसको आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है मीटर में, क्योंकि दोनों क्या यूनिट कट जाएंगे, कैंसिल आउट, तो चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, सेम वैल्यू आएगी। अब इसका जब सॉल्यूशन निकालोगे, यहाँ बेस ई पे आप निकालना, तो निकालने के बाद आपका जो निकल के आएगा कितना आएगा, आएगा आपका seventy two point two three into ten the power ten the power five, ten the power five volt per metre आपका क्या आएगा, आंसर आएगा। तो अगर आप ऑप्शन बी में देखोगे तो ऑप्शन बी दिख रहा क्या, seventy two into ten the power five volt per metre, ठीक है। फार्मूला होता है, फार्मूले में आप रखना, सिंपल कैलकुलेशन है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है, आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next question question number ninety nine, for a medium of relative permittivity epsilon R. ठीक है, फील्ड स्ट्रेंथ की वैल्यू निकालिए आप, जो मीडियम है उसका रिलेटिव परमिटिविटी क्या दिया गया, एप्सिलॉन आर। आप क्या जानते हो, ई इक्वल टू होता है सिग्मा अपन एप्सिलॉन आर जानते हो। ये कब होता है, जब एयर क्या होता है, होता है वहाँ पर, ठीक है, तो उसकी रिलेटिव परमिटिविटी हम लोग क्या कर देते थे, वन कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर मीडियम का रिलेटिव परमिटिविटी एप्सिलॉन आर दिया है, तो आप यहाँ क्या रखोगे, एप्सिलॉन आर रखोगे। तो फाइनली जो हमारी फील्ड स्ट्रेंथ की वैल्यू निकल के क्या आएगी, फील्ड स्ट्रेंथ की जो वैल्यू निकल के आएगी ई इक्वल टू आएगा हमारा sigma upon epsilon naught into epsilon R newton per coulomb. ठीक है, तो option A is right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, क्या बोल रहा है, an equipotential surface is one which has all points at dash potential. तो सिंपल है, जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है उसमें जो हमारी जो एवरी पॉइंट यानी कि ऑल पॉइंट पे जो हमारी पोटेंशियल की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। तो हंड्रेड का जो आंसर क्या हो जाएगा, ये ये ऑप्शन क्या राइट हो जाएगा, यानी कि सेम पोटेंशियल। ठीक है, किसी भी पॉइंट पे हमारी पोटेंशियल क्या होगी, सेम होगी इक्विपोटेंशियल सरफेस के केस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पूछा गया है कि दो इनफाइनाइट पैरेलल प्लेट हैं, लिखा गया two infinite parallel plates ten M M apart, यानी कि जो उनके बीच में डिस्टेंस है टेन एम एम की है, have maintained between them a potential difference of hundred volt. अब उनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंट की वैल्यू, पोटेंशियल जो डिफरेंस की वैल्यू क्या दी गई है, हंड्रेड वोल्ट दिया गया है। ठीक है, हंड्रेड वोल्ट आपका दिया गया है। ठीक है, अब बोला क्या गया है कि the acceleration of an electron placed between them, यानी कि जो आप पैरेलल प्लेट ले रहे हो इनफाइनाइटली, ठीक है, इसमें जो एक सपोज करते हैं कोई इलेक्ट्रॉन क्या एक्सेलरेट करता है, तो उसका एक्सेलरेशन आपको वैल्यू फाइंड करनी है। तो कैसे निकालोगे, पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, एक्सेलरेशन निकालना है तो आपको एज कल टू क्या हो जाता है, एफ अपन एम होगा। ठीक है, एफ अपन एम होगा, क्योंकि फोर्स की वैल्यू क्या होगी इलेक्ट्रॉन पे, F equal to M में होगा, यहाँ से निकालोगे आप तो आपको पहले तो फोर्स निकालना पड़ेगा। ठीक है, मास आपको पता है इलेक्ट्रॉन का कितना होता है, उसकी वैल्यू रख दोगे तो पहले फोर्स निकालो कितना फोर्स लगेगा उस पर। तो फोर्स के निकालने के लिए आप क्या करोगे, कोई चार्ज पार्टिकल है किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कर रहा है तो उस पर कितना फोर्स लगता है, एफ इक्वल टू होता है क्यू इंटू ई होता है, क्या होता है, क्यू इंटू ई होता है, पता है आपको। ठीक, क्यू तो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज हो जाएगा, ये हमें पता है। ई की वैल्यू निकालनी है तो ई की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है, तो ई के लिए आप क्या कर दोगे, वी अपान डी कर दोगे। ई के प्लेस पर आप क्या रखोगे, वी अपान डी होता है। ठीक है, वी क्या दिया हुआ, पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ हंड्रेड दिया हुआ है, और डी स्मॉल डी क्या है, डिस्टेंस बिटवीन प्लेट है, तो दिया गया टेन एम एम, तो यहाँ से आप निकाल सकते हो। ऐसे निकालेंगे हम लोग, एफ is equals to हो जाएगा Q into E equals to Q यानी इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इंटू ई, ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, वी अपान डी हो जाएगी, potential difference upon distance between them. तो यहाँ से आप चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, क्यू की वैल्यू क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, तो वन इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होती है one point six zero two into ten to the power minus nineteen, ठीक है। वी वोल्टेज मतलब पोटेंशियल डिफरेंस पता आपको पता करना तो दिया गया हंड्रेड, तो हंड्रेड आप रख दो यहाँ, क्या हो गया हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। डिवाइडेड बाई स्मॉल डी यानी कि डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना प्लेटों के बीच में टेन एम एम है, टेन एम एम को आप किसमें कन्वर्ट कर दोगे, आप मीटर में कन्वर्ट कर दोगे तो ten the power minus three का क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, तो हो जाएगा आपका ten into ten into ten to the power minus three आप क्या कर दोगे यहाँ पर कर दोगे। अब इसको आप कैलकुलेट करो, कैलकुलेशन है तो कैलकुलेट करोगे तो एफ की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, एफ की वैल्यू जो निकल के आएगी हमारी आएगी निकल के one point six two into ten to the power minus fifteen, ठीक, इतनी आगे वैल्यू निकल के, इसको आप नोट डाउन कर लेना। अब यहाँ से आप निकाल लो, जो हमारा एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, ए इक्वल टू हो जाएगा एफ अपान एम। तो एफ की वैल्यू हमने फाइंड किया था, कितना आया था one point six two into ten to the power minus fifteen, इतना आया था, divided by M mass of electron, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जानते हैं हम लोग क्या है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G होता है, ठीक। अब यहाँ से आपको क्या करना, सिर्फ कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन करोगे तो कैलकुलेट करने के बाद जो वैल्यू निकल के आएगी वो निकल के आएगी equal to one point seven into ten to the power fifteen, ten to the power fifteen metre per second square unit होगी। तो ये जो आपकी वैल्यू निकल के आएगी, तो ऑप्शन देखोगे अगर आप तो डी ऑप्शन दिख रहा होगा one point seven six into ten the power fifteen metre per second square, जो होगा क्या, इलेक्ट्रॉन जो हमारी एक्सेलरेट करेगी इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में उसकी वैल्यू होगी। तो option D is right answer. Okay, next question देखते हैं हम लोग। अब यहाँ से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 102, इसमें दिया गया the capacitance of an isolated sphere. कोई आइसोलेटेड स्फीयर है उसका आपको क्या निकालना कैपेसिटेंस। तो आप क्या जानते हो, सिंपल फार्मूला आपको पता होगा, four pi epsilon naught into R farad, ये आपको पता है, याद कर रखे होगे उम्मीद है। तो आप इसको निकालोगे कैसे, क्या करोगे आप, सिंपल है, करोगे क्या, Q equal to C V करोगे, ठीक, यहाँ से निकालोगे आप, ठीक। तो आपको क्या फाइंड करना, कैपेसिटेंस निकालनी है, तो यहाँ से आपको क्या निकालना पड़ेगा, पहले पोटेंशियल निकालना पड़ेगा। तो वी का जो फार्मूला क्या होता है पोटेंशियल का होता है, वी इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught into क्या होता है, क्यू अपान आर होता है, ठीक, ये होता है हमारा पोटेंशियल का फार्मूला। अब इसको हम लोग रखेंगे, होता क्या है, Q equal to C V होता है, तो सी की वैल्यू हो जाएगी हमारी क्यू अपान वी हो जाएगा, तो हो जाएगा क्यू अपान, अब वी की वैल्यू आप पुट करो तो वी की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, into Q by R. तो क्यू से Q cancel, four pi epsilon naught into R क्या चला जाएगा ऊपर, तो वैल्यू निकल के हमारी आएगी C equal to four pi epsilon naught into R. तो ऑप्शन ए आपका जो राइट हो जाएगा, फैराड आपकी यूनिट होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जो यहाँ पर दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वो दिया गया है कि 103, इसमें पूछा क्या गया है, द टोटल डिफिशियंसी यानी कि कमी और एक्सेस यानी कि अधिकता of electrons in a body is known as. तो सिंपल है आपका जो क्या होता है, जब या तो चार्ज ज़्यादा हो जाता है किसी मटेरियल पे या फिर चार्ज क्या होती है कमी हो जाने लगती है। ठीक है, तो उस क्वालिटी को क्या बोलते हो आप कि चार्ज बोलोगे। 103 का ऑप्शन क्या हो जाएगा डी। ठीक, यानी कि डिफिशियंसी या फिर excess of electron in a body is known as charge. ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले आपको बता दूं, आपको अगर वीडियो पसंद आया तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहना। आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, क्वेश्चन नंबर 104 क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है कि the relative permittivity has the following unit, यानी कि आपको रिलेटिव परमिटिविटी के आपसे क्या पूछी गई है, यूनिट पूछी गई है। ठीक है, अब आप क्या जानते हो, एप्सिलॉन इक्वल टू क्या होता है, epsilon naught into epsilon R. Epsilon की वैल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ मटेरियल। कोई मटेरियल है उसकी एब्सोल्यूट परमिटिविटी क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन से डिनोट करते हैं। एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ एयर होता है। ठीक है, एक हमने कई बार बता चुका है, फिर भी आज बता दे रहा हूँ। एप्सिलॉन आर क्या होता है, relative permittivity of that material. तो आपको इसी की वैल्यू फाइंड करनी है, तो आपको एप्सिलॉन आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, एप्सिलॉन अपान एप्सिलॉन नॉट हो जाएगी। इसका भी यूनिट सेम, इसका भी यूनिट सेम, यानी कि कोई यूनिट नहीं होगी। क्या होगी, कोई यूनिट नहीं होगी, नो यूनिट, यानी कि रिलेटिव परमिटिविटी की कोई कोई यूनिट नहीं होगी। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, no unit, option D is right. ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 105, क्वेश्चन नंबर 105 बोला गया कि if the relative permittivity of mica is 5। अब यहाँ से आपको रिलेटिव परमिटिविटी दी गई किसका, माइका का। एप्सिलॉन आर की वैल्यू क्या दी गई है, 5 दिया गया है। पूछा गया एब्सोल्यूट परमिटिविटी क्या होगी, तो एब्सोल्यूट परमिटिविटी का फार्मूला होता है epsilon equal to epsilon naught into epsilon R. ठीक है, यही होता है। तो एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, एयर का परमिटिविटी होता है एब्सोल्यूट, एप्सिलॉन आर क्या होता है, रिलेटिव परमिटिविटी ऑफ मटेरियल जो कि दिया हुआ है। तो आप यहाँ से निकालो तो निकल के आ जाएगा epsilon equal to epsilon naught हो जाएगा eight point eight five. Epsilon epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है, eight point eight five into ten to the power minus twelve ये होता है, इंटू एप्सिलॉन आर जो मटेरियल उसका रिलेटिव परमिटिविटी कितना दिया गया 5, तो आप 5 से क्या करो मल्टीप्लाई करो। ठीक, तो आप मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आएगा निकल के हमारा epsilon equal to forty four point two five into ten to the power minus twelve फैरड पर मीटर, ये हमारा आंसर आएगा। तो आंसर में अगर ऑप्शन में देखोगे अगर आप, तो ऑप्शन ए दिख रहा होगा twenty four point two seven into ten to the power minus twelve farad per metre हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106 है। यहाँ क्या दिया जा रहा है, पूछा जा रहा है the direction of the lines of force at any point is the direction along which unit या डैश आपको बताना है charge placed at that point would move if free to do so. ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया जो direction of lines of force होती है किसी पॉइंट पे वो क्या होता है, किसके अलांग डायरेक्शन होता है। तो हमारा क्या होता है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज के अलांग जो हमारी डायरेक्शन होती है, यानी मूव करने के लिए अगर फ्री है तो उस पर जो हमारी डायरेक्शन होती है तो उसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या लेते हैं, direction of lines of force लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, यूनिट पॉजिटिव चार्ज। आप इलेक्ट्रिक फील्ड में भी क्या करते हो, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी फाइंड करने के लिए किसी चार्ज पार्टिकल के कारण क्या यूनिट जो यूनिट यानी कि क्यू नॉट ले लो आप, ठीक है, जिसका इसका यूनिट आपका क्या है वो है। तो यहाँ इस पे जो आपका जो, जो निकलेगा आपका जो फोर्स होगा इसी को आप क्या बोलते हो, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हो। ठीक, जो इस पर फोर्स लगेगा, इस जो चार्ज है पर क्यू चार्ज है, ठीक है, इस यूनिट चार्ज पे जो भी फोर्स लगेगा उसी को आप लोग क्या बोलते हो, आप इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोलते हो। ठीक है, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो ऑप्शन ये क्या हो जाएगा, राइट, पॉजिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 107 क्या दिया गया, it was suggested by dash that the electric field should be imagined to be divided into tubes of force containing a fixed number of lines of force. तो ये किसने बताया था, तो इसका जो आंसर क्या हो जाएगा आपका सी, यानी कि फैराडे। यानी कि सजेस्ट किसने किया था कि electric field should be imagine to a divided into tubes of force, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है कि इसमें ट्यूब्स ऑफ फोर्स में क्या डिवाइडेड होता है, क्या होता है, fixed number of line force में। ठीक है, तो ये किसने बताया था, फैराडे ने बताया था। ठीक, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 108 क्या दिया गया, the phenomena of an uncharged body getting charge merely by the nearness of a charge body is known as. कोई एक चार्ज, कोई एक अनचार्ज बॉडी है और एक क्या है, चार्ज पार्टिकल है। ठीक है, इसकी वजह से क्या हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आप क्या बोलोगे, कौन सा इफेक्ट बोलोगे, इंडक्शन इफेक्ट बोलोगे। ठीक है, तो ये सब वन लीनियर क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब यहाँ पर क्वेश्चन 109 क्या दे रहा है, यहाँ पर दिया गया है a unit tube of flux, unit tube of flux is known as dash tube. तो इसको आप लोग क्या बोलते हो, 109 का जो आंसर क्या हो जाएगा, फैराडे ट्यूब, फैराडे ट्यूब, ठीक है ना। इन्होंने ये बताया कि जो इलेक्ट्रिक मैग्नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो क्या होता है, एक ट्यूब की तरह होता है, फ्लक्स के ट्यूब की तरह होता है, ठीक है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं फैराडे ट्यूब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 110, the number of Faraday's tube of flux, Faraday's tube of flux passing through a surface in an electric field is called. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, यानी कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इसको क्या बोलोगे आप, जो, जो फैराडे ट्यूब्स है फ्लक्स का, ठीक है, किसी सरफेस से पास कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो उसी को आप बोलते हो इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक है। तो वन लीनियर क्वेश्चन इसको आप देख लेना, ठीक। 101 क्या है, 101 क्या दिया गया है कि the unit of electric intensity, तो आपको पता है क्या होता है, equal to F upon Q होता है, यानी कि न्यूटन पर कूलम। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है, न्यूटन पर कूलम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर 112। 112 क्या है क्वेश्चन नंबर, इसमें क्या दिया गया है, the value of E within within the field due to a point charge can be found with the help of. ठीक है, अब यहाँ पर बोला गया कि आप ई की वैल्यू, जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की वैल्यू आप किसी फील्ड के कारण किसी पॉइंट चार्ज पे कैसे आप फाइंड करते हो, तो इस जो कौन से लॉ के अकॉर्डिंग आप फाइंड करते हो, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा सी, यानी कि कूलम्ब्स लॉ के अकॉर्डिंग आप क्या करते हो कि किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी पॉइंट पे आप क्या इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी यानी कि ई की वैल्यू को आप क्या करते हो, फाइंड करते हो। तो ये जो ये लॉ क्या रिप्रेजेंट करेगा, सी, यानी कि कूलम्ब्स लॉ, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है। और इसकी वैल्यू क्या होती है, इक्वल टू क्या होता है, एफ अपन क्यू होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया 113, बोला गया dash at a point may be defined as equal to the lines of force, lines of force passing normally through a unit cross section at that point. यानी बोला गया कि जो आपकी लाइंस ऑफ फोर्स हैं पास कर रही हैं कहाँ से, यूनिट क्रॉस सेक्शन से, ठीक है, यूनिट क्रॉस सेक्शन से क्या कर रही हैं। अब यहाँ मान लेते हैं मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फ्लक्स है, ठीक है, तो इसको क्या बोलोगे, ये किसकी वैल्यू होती है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की वैल्यू होती है, हो जाएगा B equal to phi upon A, तो हो जाएगा इसकी वैल्यू मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, यानी कि flux passing through unit cross section is called magnetic flux density, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा B, magnetic flux density. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 114।
तो 114 क्या दिया गया है, 114 नंबर, इसमें दिया गया electric intensity at any point in an electric field. किसी पॉइंट पर आपको इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की वैल्यू किसके इक्वल होती है, डैश एट दैट पॉइंट। तो किसके इक्वल होता है, हम लोग क्या जानते हैं, इक्वल टू होता है हमारा V by D equal to क्या होता है, minus D V by D X, यानी कि पोटेंशियल ग्रेडियंट की इक्वल होता है। तो जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की जो वैल्यू किसके इक्वल होती है, पोटेंशियल ग्रेडियंट के इक्वल होती है, जिसको कि हम लोग minus D V by D X भी बोलते हैं। ठीक है, तो 114 का ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 115। तो 115 जो क्वेश्चन है क्या बोल रहा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी यानी कि D is related to electric field intensity यानी कि ई बाय द रिलेशन। किस रिलेशन के थ्रू आप इसको रिप्रेजेंट करते हो? तो जो रिलेशन होता है डी इक्वल टू होता है एप्सिलॉन ई, इसी को आप लिखते हो epsilon naught into epsilon R into E. ये क्या होता है, हमारा रिलेशन होता है। तो ऑप्शन कौन सा राइट होगा, तो ऑप्शन ए क्या होगा right, D equal to epsilon naught into epsilon R into E. D क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड डेंसिटी है, फ्लक्स डेंसिटी, ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है। एप्सिलॉन नॉट क्या है, absolute permittivity of air, epsilon R क्या है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ मटेरियल। ठीक है, तो इस तरह के हैं। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर जो एप्सिलॉन आर है क्या है, रिलेटिव परमिटिविटी ऑफ एयर, और एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ एयर होता है। ठीक है, और ये एप्सिलॉन की वैल्यू क्या होती है, एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ मटेरियल होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 116 हम लोग देखते हैं। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116 क्या पूछ रहा है, electric displacement is a dash quantity. तो यहाँ पर बोला गया कि आपकी जो इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट होती है वो कैसी क्वांटिटी होती है। तो ये जो क्वांटिटी हमारी कैसी होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है हमारी इलेक्ट्रिक डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 117, 117 क्या पूछ रहा है, the surface integral of normal component of electric intensity E. ठीक है, जो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ई होता है उसका जो सरफेस, जो नॉर्मल कंपोनेंट उसका surface integral over a close surface is equal to one upon epsilon naught times the total charge inside it, यानी कि क्यू अपन एप्सिलॉन नॉट होता है क्या, जो आपकी जो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होता है इसका नॉर्मल कंपोनेंट का अगर आप सरफेस इंटीग्रल लोगे तो ये जो स्टेटमेंट है ये क्या बताता है, इसी स्टेटमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, गॉसेज लॉ बोलते हैं। इसी को दूसरे तरीके से क्या बोल सकते हैं कि कोई क्लोज सरफेस, इसमें जितने भी चार्ज इनक्लोज्ड हैं, अगर हम बात करें कि इस क्लोज सरफेस जितने भी, अ, इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स निकलेंगी उसकी जो वैल्यू क्या होगी, तो जितने भी चार्ज इनक्लोज्ड हैं उनका अलजेब्रिक क्या होगा, सम होगा। ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट सेम है, तो जो इस क्या बोला जाता है इसको गॉसेस थ्योरम बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 118। तो क्वेश्चन नंबर जो 118 क्या दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है कि a point charge of ten the power minus nine coulomb.
ठीक, चार्ज की value ten to power minus nine coulomb है, is placed at a point A in free space, free space में रखा गया है। The intensity of electrostatic field on the surface of a sphere of radius 50 M M and centre A is given by. बोला गया कि कोई आपका स्फीयर है, क्या है, स्फीयर है, उसका रेडियस क्या दिया गया आपका, रेडियस आपका दिया हुआ है, आपका रेडियस जो दिया हुआ है 50 एम एम दिया हुआ है, यही रेडियस इसका क्या वैल्यू दिया हुआ है, 50 एम एम दिया हुआ है। बोला क्या गया है, आप इस स्फीयर के सरफेस पे आप क्या फाइंड करो, क्या फाइंड करना है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की क्या इंटेंसिटी, यानी कि क्या ई की वैल्यू फाइंड करनी है। अब चार्ज की वैल्यू क्या दिया, ten the power minus nine coulomb दिया गया है, ठीक। तो यहाँ से निकालते हैं हम लोग क्या होती है ई की वैल्यू, ई इक्वल टू होता है हमारा one upon four pi epsilon naught into Q upon R square. आपको जो स्फीयर है इसके सरफेस पर निकालना है, यानी कि डिस्टेंस कितने होगी इसके रेडियस के बराबर सेंटर से, तो आर यहाँ हम लोग आर स्क्वायर करेंगे। तो यहाँ वैल्यू पुट करो, क्यू की वैल्यू टेन पावर माइनस नाइन रखना है और आर के प्लेस पे क्या रखना है, फिफ्टी एम एम रखना है। तो इसको आप रखो तो क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught into Q ten the power minus nine upon R के प्लेस पे फिफ्टी एम एम है, तो इसको आप क्या करो मीटर में कन्वर्ट करो, तो आप इसका क्या कर दो स्क्वायर कर दो, ठीक। और उसके बाद क्या है, one upon four pi epsilon naught, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, one upon four pi epsilon naught की वैल्यू रखोगे आप nine into ten to the power nine रखोगे, ठीक। तो जो आपका जो फाइनल एक्सप्रेशन निकल के आएगा क्या आएगा, nine into ten to the power nine, ये किसकी वैल्यू है, one upon four pi epsilon naught की वैल्यू है, इंटू क्यू, क्यू की value ten to the power minus nine है अपन आर स्क्वायर, तो fifty into ten to the power minus three का होल स्क्वायर। आप इसको सॉल्व करना, कैलकुलेट करना, तो कैलकुलेट करने के बाद जो निकल के आएगा हमारा thirty six hundred volt per metre आएगा, ठीक। तो ऑप्शन में कौन सा राइट हो सकता है, तो ऑप्शन डी अगर आप देखो लिखा गया पैंतीस सौ पंचानवे वोल्ट पर मीटर, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन राइट होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस, वन हंड्रेड नाइनटीन। इसमें बोला गया dash at a point is equal to the negative potential gradient at the point. अब नेगेटिव पोटेंशियल ग्रेडियंट का मतलब क्या है, यानी कि minus D V by D X. इसी को आप पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलो या फिर नेगेटिव पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलो, ये क्या इस किसके इक्वल होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल ही तो होता है, equal to electric field intensity के इक्वल ही तो होता है। तो क्या हो जाएगा आंसर हमारा, हमारा इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, यानी कि ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 120। 120 में क्या दे रहा है, 120 में दिया गया the unit of dielectric strength is given by. तो जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की जो यूनिट क्या होती है, किसमें होती है, हमारी के बी पर एम एम में होता है या फिर के बी पर सेंटीमीटर में होता है, इन दोनों यूनिट में ही होती है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो क्या लिखा गया, वोल्ट पर एम एम हमारा क्या हो जाएगा, right answer, option A right हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 121 है। तो 121 क्या बोल रहा, dielectric strength dash with increasing thickness. ठीक है, तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो आप लाइक कर देना, अगर कोई भी डाउट हो आप कमेंट कर देना। ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहना, जितने ज़्यादा आप शेयर करोगे उतने अच्छा आपको कंटेंट प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, और आप चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल बटन को जरूर क्लिक कर देना, ताकि अगर वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार होता है कि आप तक नोटिफिकेशन पहुंचता नहीं है, आप समय से वीडियो को देख नहीं पाते हो, इस वजह से आपका वीडियो जो है छूट जाता है। ठीक है, तो नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कर देना ताकि वीडियो का जो नोटिफिकेशन है समय से आप तक पहुँच जाए। ठीक है, पसंद आए तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो को। ठीक है, तो जो क्वेश्चन नंबर 121 में पूछा गया कि जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है क्या होता है, कि इसका इफेक्ट बताना कि इंक्रीजिंग थिकनेस, अगर थिकनेस को आप इंक्रीज कर रहे हो तो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो इसकी हम लोग क्या जाएंगे, इसकी यूनिट से जाएंगे। कैसे देखेंगे हम लोग, यूनिट से देखेंगे। यूनिट क्या होती है डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की, के बी पर एम एम होता है। क्या होता है, के बी पर एम एम या फिर के बी पर सेंटीमीटर होता है। ठीक, अभी जो आप नीचे देख रहे हो ना सेंटीमीटर, यही क्या है आपकी थिकनेस है। ठीक है, थिकनेस है। ठीक, अगर आप यहाँ से आप ये थिकनेस, ये थिकनेस आप इसको बोल रहे हो, अब इसको बढ़ाओगे, ठीक, तो टोटल वैल्यू क्या होगी, कम होगी कि नहीं वैल्यू। ठीक है, यानी कि थिकनेस अगर आप इंक्रीज करोगे, इस नीचे वाली वैल्यू को इंक्रीज करोगे तो टोटल वैल्यू क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा राइट, यानी कि डिक्रीजेस। ठीक, यानी कि थिकनेस आप अगर क्या कर रहे हो, इंक्रीज कर रहे हो, तो जो डाइइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हमारी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर जो हमारा क्या है 122, 122 नंबर है। The relation between the breakdown voltage V and the thickness T. ठीक, कोई डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल है जिसका थिकनेस टी दिया गया, ब्रेकडाउन वोल्टेज वी है, डाइइलेक्ट्रिक गिवन क्या किया गया है, V equal to A dot T to the power two by three, T thickness, V क्या breakdown voltage, where A is constant depending upon the nature of the medium and also on the thickness T. तो स्टेटमेंट कौन सा होता है, किसने दिया था, तो दिया था बॉर्स लॉ। इसको स्टेटमेंट को बोलते हैं बॉर्स लॉ। ठीक है, इसको आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग अब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 123, the property of a capacitor to store electricity is called. यानी कि जो कैपेसिटर होता है हमारा क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड में एनर्जी को स्टोर करता है, तो उसी की प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं हम लोग, कैपेसिटेंस बोलते हैं। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, कैपेसिटेंस। ठीक है, तो कैपेसिटर का जो इलेक्ट्रिसिटी स्टोर करने के प्रॉपर्टी को बोलेंगे हम लोग, कैपेसिटेंस बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 124 क्या दिया गया, dash is the property of a capacitor which delays any change of voltage across it. यानी कि क्वेश्चन के कहने का मतलब क्या है कि जो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर क्या करता है, चेंज इन वोल्टेज क्या करता है, अपोज करता है उसका, क्या कर रहा है, डिले कर रहा है, यानी चेंज, यानी चेंज ऑफ वोल्टेज डिले कर रहा है, यानी क्या कर रहा है, चेंज इन वोल्टेज का क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है। तो उसकी इसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, कैपेसिटेंस बोलते हैं। ठीक है, इंडक्टेंस क्या करता है, यानी चेंज ऑफ करंट, यानी कि करंट के चेंज का क्या करता है, डिले करता है, यानी कि यानी चेंज ऑफ करंट का क्या करता है, अपोज करता है। तो क्वालिटी क्या कहलाती है, इंडक्टेंस के केस में कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन हमारा राइट होगा कैपेसिटेंस राइट होगा। तो जो 125 क्वेश्चन है, 125 जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें हम लोग देखेंगे क्या, capacitance of a multiplate capacitor is. Multiplate capacitor के केस में जो हमारे कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या दी जाती है, क्या फार्मूला होता है, इसका जो फार्मूला होता है N minus one into epsilon naught epsilon R into A upon D. ये एरिया प्लेट है, डी क्या है कैपेसिटर के बीच में डिस्टेंस है, एन क्या है नंबर ऑफ प्लेट है। अगर नंबर ऑफ प्लेट आपका 5 है तो जो हमारा कैपेसिटेंस कितने बनेंगे, 4 कैपेसिटर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बनेंगे। ठीक है ना, तो यहाँ से आप देख लेना एन क्या नंबर ऑफ प्लेट, तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो था आज का लेक्चर इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड कैपेसिटेंस का लेक्चर नंबर 3। इसके आगे जितने भी क्वेश्चन बचे हुए वो नेक्स्ट लेक्चर में कवर किए जाएंगे, आपको पूरे अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ठीक है, लाइक करें और कमेंट करें। तो फाइनली वीडियो देखने के लिए थैंक्स।